Hi everyone, welcome back to Shalinideledclasses. कैसे हैं आप सब? होपफुली बहुत अच्छे होंगे। अब आपके मौसम भी सही हो गए हैं, कॉलेज भी खुल गए हैं, सारी चीज़ें अच्छे से हो रही हैं। आपका रिजल्ट भी जुलाई में देखने को मिलेगा, ऐसी उम्मीद बहुत ज़्यादा है। अब आप डेली पंचुअल हो जाइए। क्लास का टाइम मैंने चेंज किया है आपके कॉलेज के टाइम की वजह से, ठीक है। शाम को छः बजे एक क्लास होगी, दूसरी क्लास शाम को आठ बजे होगी, ठीक है। एक दिन में दो क्लास हो रही है। सारे सिलेबस को हम फटाफट कवर करेंगे। कोशिश रहेगी कि लास्ट अगस्त तक या सितंबर तक कंप्लीट कर लें, ताकि अक्टूबर में का पेपर अगस्त तक कर लेंगे और सितंबर में एक महीने में हम पूरा रिवाइज़ कर लेंगे विद सीरीज़, ठीक है। लेकिन आपको उसके लिए पंचुअल होना पड़ेगा और टाइम पर आना पड़ेगा क्लास में, ठीक है। चलिए देखते हैं आज की इस क्लास में यहाँ पे सब्जेक्ट मैंने लिया है वर्तमान भारतीय समाज एवं प्रारंभिक शिक्षा, आपका एजुकेशन पेपर है। एजुकेशन फर्स्ट है यहाँ पर, ये पचास नंबर का पेपर है, सभी जानते हैं। ध्यान से देखिएगा, इंटरेस्टिंग है और आपको इसमें जो चीज़ें मिली हैं वो सुपर टेट में बहुत ज़्यादा पूछी जाती हैं इस सब्जेक्ट से। आप सभी Shalinideledclasses साथ बने हुए लाइक शेयर सब्सक्राइब बिल्कुल ना भूलें। कोई भी डाउट हो तो आप पूछ सकते हैं, कमेंट बॉक्स में पूछिएगा, चैट बॉक्स में नहीं, ठीक है। टेलीग्राम का लिंक आपको हर वीडियो के कमेंट बॉक्स में पिन करके मिलेगा, किसी वीडियो से वहाँ से उठा लीजिए और ज्वाइन करिए, सारे पीडीएफ को आसानी से एक्सेस करिए। चलिए देखते हैं आज की इस क्लास में हम फुल डिटेल में क्या डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले टॉपिक है चैप्टर टू की स्टार्टिंग मैंने कर दी थी, चैप्टर टू की दूसरी क्लास चल रही है। वैदिक कालीन शिक्षा के उद्देश्य हमको देखना है कि उनके ऑब्जेक्टिव क्या होते हैं, ठीक है। ऑब्जेक्टिव में पहला पॉइंट यहाँ पर दिया है कि वैदिक कालीन समाज मुख्य रूप से परा तथा अपरा विद्या पर के प्रभाव पर बटा हुआ था। दो विद्या का नाम आपने नहीं सुना होगा, यहाँ पे दो विद्या है, एक परा और एक अपरा विद्या। वैदिक काल में इनका नाम बहुत ज़्यादा ही विख्यात है। इनसे प्रश्न बन जाता है कि परा विद्या क्या होती है, अपरा विद्या क्या होती है, या दोनों में क्या अंतर है। ये प्रश्न आ जाएगा, ध्यान रखिएगा। यहाँ पे आप मार्क कर लीजिएगा कि ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो वैदिक कालीन शिक्षा में क्या था कि इनकी जो विद्या का प्रभाव पड़ा था वो दो रूपों में, दो अलग अलग कैटेगरीज में बढ़ गया था। अब आइए जानते हैं कि परा और अपरा है क्या। परा विद्या का मतलब यहाँ पे शॉर्ट टर्म में मैंने लिखा है, ध्यान रखिएगा, प्रश्न आपको बनेगा और पूछ लिया जाएगा, एक नंबर के प्रश्न में आएगा, इस बात को यहीं पर नोटिस करिएगा, ठीक है। जो चीज़ें इंपॉर्टेंट होती है वहाँ पे इंपॉर्टेंट मार्क कर लिया करिए जब आप नोट्स प्रिपेयर कर रहे हैं तब। परा विद्या के लिए जो परा विद्या है, परा विद्या के लिए अलौकिक विषय का अध्ययन करना होता है। पराविद्या के लिए अलौकिक चीज़ें पढ़नी होती है, जिसमें धर्म, ज्ञान, पुराण, बहुत सारी चीज़ें वैसी आएंगी, श्लोक आएंगे, तमाम चीज़ें इस सेक्शन में जो वो पढ़ना पड़ता है। अलौकिक विषयों का अध्ययन में जिसकी सहायता से ज्ञान आपको मिले, कर्म, उपासना द्वारा मोक्ष की प्राप्ति होती है। आप इन सब चीज़ों को पढ़ते हैं तो आपको मोक्ष की प्राप्ति होती है। बहुत सारे लोग जो ज़्यादा आध्यात्मिक चीज़ें पढ़ते हैं, जिसमें आपको ये गर्व आ जाएगा, गर्भ पुराण आ जाएगा, आपको बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं, गीता है, भगवत है, बहुत सारे धर्म की किताबें हैं। आप जब इन चीज़ों की पढ़ते हैं तो थोड़ा आपका मन जो रुझान है वो उस चीज़ों की तरफ आकर्षित हो जाता है। तो यहीं पे है अलौकिक विषय का हम इनमें अध्ययन करते हैं, इनमें अलौकिक विषय आते हैं। अलौकिक विषय का मतलब क्या है कि पराविद्या, ये बात को ध्यान रखिएगा, जिससे आपको क्या होगा, उनके द्वारा मोक्ष की प्राप्ति हो जाएगी। तो ये सारी चीज़ों से पढ़ने से उनके जो रूल है, जो उनके सारी मैनिफेस्टो है, जो भी चीज़ें उनकी रहती हैं, नियम हैं, उनके सब चीज़ों को पालन करना, धारण करना, अपनाना अपनी ज़िंदगी में, तो ये सारी चीज़ों से आप उसी रास्ते रहेंगे तो आपको मोक्ष की प्राप्ति हो जाएगी, यानी कि आपको स्वर्ग स्वर्ग मिल जाएगा, ठीक है। ये सारी चीज़ें परा में हो गया। अपरा में देखिए, इसमें लौकिक विषय, इसमें अलौकिक और लौकिक दोनों का एक हल्का सा डिफरेंस है, ध्यान रखिएगा। अपरा का मतलब क्या होता है कि ये एकदम परा का अपोजिट विपरीत है। एक याद रखेंगे दूसरा आपको अपने आप याद रहेगा, ठीक है। इसमें लौकिक विषय के बारे में पढ़ा जाता है। अब लौकिक विषय क्या होते हैं, जिसकी सहायता से सामाजिक व्यवस्था का संचालन, जो समाज की व्यवस्था चल रही है, आज जो समाज की व्यवस्था चल रही है, उनके जो सब्जेक्ट हैं, उनके जो नियम, उनके जो कानून है, एक समाज में जीने के लिए आपको क्या क्या चीज़ें होनी चाहिए, क्या क्या आपको पता होना चाहिए, कैसे रहन सहन होना चाहिए, कैसे बातचीत करनी चाहिए, बहुत सारी चीज़ें समाज में रहने के लिए मैटर करती हैं। वो आपके बिहेवियर को फ़ायदा भी करती है और नुकसान भी करती है। तो वही चीज़ें, वो सारे सब्जेक्ट जो होते हैं वो अपरा विद्या के अंतर्गत आते हैं। तो परा और अपरा क्लियर हो गया। मुझे उम्मीद है कि सभी का पॉइंट यहाँ पर क्लियर हो गया कि परा विद्या क्या है और अपरा विद्या क्या है। आगे चले, चलिए आगे चलते हैं, ठीक है। अब उद्देश्य प्राप्ति की बात हो रही थी, दो सेक्शन में चीज़ें बढ़ गई थी, वहाँ पे मैंने आपको बताना ज़रूरी समझा कि परा और अपरा क्या है, कि परा और अपरा से प्रश्न आता है, इसलिए मैंने वो सेक्शन को इसमें इंक्लूड किया था। हम उद्देश्य पढ़ रहे थे, यहाँ पर देखेंगे। देखिए, ईश्वर भक्ति एवं धार्मिकता, ईश्वर की भक्ति एवं धार्मिकता, ये इनका पहला उद्देश्य। वैदिक काल में धर्म को बड़े आदर्श की दृष्टि से देखा। वैदिक काल का जब समय चला तो जो धर्म थे उनको बहुत ही ज़्यादा उच्च, सर्वमान्य और बहुत ही आदर सत्कार की दृष्टि से, उस नज़रिए से सभी उनको देखा करते थे। जैसे कि ऋषि, महर्षि, पुरोहित आदि लोग शिक्षा का निर्धारण तथा शिक्षा देने का कार्य करते थे। ऋषि थे, मुनि थे, महर्षि थे, पुरोहित थे, बड़े बड़े लोग थे, उच्च वर्ग के लोग थे जिनको बहुत ज़्यादा ज्ञान था, वो शिक्षा देने का कार्य किया करते थे। अतएव यहाँ तक ये भी देखा गया है कि इस काल की शिक्षा का मुख्य उद्देश्य जो था वो ईश्वर भक्ति तथा धर्म के नियमों की कठोरता के साथ पालन करना, ईश्वर की भक्ति में लीन रहना, हमेशा ईश्वर की बातें करना। ईश्वर ने जो बहुत सारी बातें कही हैं, जो बातें सुनने में पता चलती हैं, रामायण में कही गई, महाभारत में कही गई है, गीता भगवत में की गई है, उन्हीं की शक्ति, उन्हीं के बारे में बातें करना, उन्हीं उन्होंने समाज के बारे में, संसार के बारे में, धर्म के बारे में, रिश्तों के बारे में, हर चीज़ के बारे में कहा है। तो ईश्वर की भक्ति में आप लीन रहो, उनमें ही आस्था में रहो, उन्हीं की आराधना करो, उन्हीं की पूजा करो, और जो उनके धर्म है, जो नियम, जिस भी धर्म को आप मान रहे हैं, उनके जो नियम है उनका आप कठोरता के साथ पालन करो। यही इनका उद्देश्य था वैदिक कालीन शिक्षा में, ठीक है। एक उद्देश्य यहाँ पर क्लियर हो गया। दूसरा है चरित्र निर्माण। दूसरा यहाँ पर है चरित्र निर्माण। अपने चरित्र का अच्छे से निर्माण करो। अच्छे से मतलब क्या है कि आप चरित्रहीन न रहो, आप जो है चरित्रवान रहो। ये भी एक गुण, ये भी एक विशेषता, बहुत अच्छी खूबी होती है। यहाँ पर बात कही जा रही है कि गुरुकुल की शिक्षा में चरित्र निर्माण पर अधिक बल दिया जाता था, ठीक है। इस कार्य के लिए ब्रह्मचर्य, ये ब्रह्मचर्य व्रत का यही मतलब है ना, हमारे हनुमान जी जो है वो ब्रह्मचर्य थे, ठीक है। उन्होंने कभी शादी नहीं की थी, वो बाल ब्रह्मचारी थे, ठीक है। तो क्या है कि यहाँ पर, यहाँ पर ये जो चरित्र वाली बात की जा रही है, अगर आप एक साधु संत भगवान की आस्था में लीन हो, मतलब हमेशा जो ऋषि मुनि हैं, जो बहुत सारे लोग हैं, जो जो साधु संत हैं, ये सब लोग कहाँ शादियाँ करते हैं, तो शादी वगैरह नहीं करते हैं, ये अपने जीवन गृहस्थ जीवन की तरफ आगे नहीं बढ़ते हैं। तो वही चीज़ यहाँ पे है कि मोस्टली उस समय क्या था कि गृहस्थ जीवन जीने का जो विचारधारा थी वो थोड़ा कम प्रभावित थी, क्योंकि लोग हमेशा आस्था में लीन रहते थे, भगवान की, कृष्ण भगवान की तमाम चीज़ें, अब जैसे आप कृष्ण भगवान की लीला में लोग लीन रहते हैं वैसे ही। तो ये ब्रह्मचर्य व्रत का पालन करना, पाठ्य पुस्तकों में सदाचार के उपदेश, पाठ्य पुस्तक जितनी भी उनमें उपदेश ही अच्छे बिहेवियर का, अच्छे रहन सहन का, अच्छे व्यवहार का, सदाचार का उपदेश दिया गया था, उनका ही समावेश आचार्यों के द्वारा सदाचार के उपदेश को सुनने में राष्ट्र के महान पुरुषों के आदर्श को विद्यार्थियों को सामने पुनरावृत्ति की जाती थी और छात्र के चरित्र निर्माण करने के लिए उपयुक्त वातावरण सृजन किया जाता है कि आप जैसे किसी चीज़ को कोई चीज़ सिखाना चाह रहे हैं तो आप उसको एग्जाम्पल देंगे, ठीक है। अब एग्जाम्पल आप जब देंगे तो आपको किसी के, किसी को तो आदर्श मानना होगा। तो बहुत सारे ऋषि मुनि हैं, ब्राह्मण हैं, क्षत्रिय हैं, बहुत सारे ऐसे उच्च कोटि को लोग हैं अलग अलग जाति बिरादरी के, जो बहुत ही ज़्यादा विख्यात हुए हैं अपनी धार्मिकता को लेकर, अपनी जो है साधुबंधता को लेकर, अपने पूरे रहन सहन को लेकर, अपनी विचारधारा को लेकर, अपनी संस्कृति समाज को लेकर, मतलब उनका जो उन्होंने बहुत सारे काम किए हैं, तो वो सारी चीज़ें कैसे निर्माण करते, कैसे तो उन्होंने अपना चरित्र बनाया वगैरह वगैरह चीज़ें ये चरित्र निर्माण में आ जाती है। तो यही यही सारी चीज़ छोटे बच्चों को एक सीख के रूप में गुरुकुल में दी जाती थी कि ऐसे ऐसे ये चरित्र है, ये धन है, ये ये है, ये ऐसा हमको विकास करना है, ऐसे आगे बढ़ना, उनको फॉलो करना है, उनका अनुपालन करना, ये सारी चीज़ें, ठीक है। तो दो हो गया, क्लियर है, कोई प्रॉब्लम किसी को नहीं होगी। आगे चलते हैं, तीसरा देखिए, व्यक्तित्व का विकास करना, पर्सनालिटी को डेवलप करना, ठीक है। अब वैदिक कालीन शिक्षा में बालक के व्यक्तित्व का निर्माण पर विशेष बल दिया। जब बच्चा वैदिक काल में था, गुरुकुल में पढ़ रहा था, तो जो व्यक्तित्व है, जो उसकी खुद का व्यक्तित्व है, अस्तित्व है, खुद का उसका है, उस पर विशेष बल दिया जाता था। क्यों? क्योंकि व्यक्तित्व में आत्मसम्मान, आत्मसम्मान, ठीक है, अपने अपने आत्मसम्मान के लिए लड़ना, आत्मसम्मान क्या होता है, उसकी भावना को अपने मन में जागृत करना, ये सारे भाव वहाँ पर सिखाए जाते थे, ये सारी बातें वहाँ पर सामने रखी जाती थी। आत्मविश्वास, खुद पर विश्वास होना कि हम ये काम कर पाएंगे, नहीं कर पाएंगे, आत्मविश्वास, आत्मसम्मान, आत्मसंयम, मतलब पूरा आपको कॉन्शियस रखना, पेशेंस रखना, न्याय के प्रति जो सही है वो सही, जो गलत है वो गलत है, विवेक को अपना इस्तेमाल करना परिस्थिति के जने के हिसाब से, कुशल वक्ता होना, अच्छा वक्ता होना, अच्छा सुनने श्रोता होना, वाद विवाद करने की योग्यता रखने वाला होना, आदर्श चरित्रवान होना, चरित्र की बात बहुत अच्छी, उस समय ये सारी चीज़ें बहुत मैटर करती थी। आदि गुण आवश्यक समझ समझे जाते थे। ये सारे व्यक्तित्व का जो विकास करना था, तो जो लोग, जो ऋषि मुनि पुरोहित ज्ञानवर्धन बातें करते थे, बताते थे, शिक्षा देते थे, तो वो इन सब चीज़ों की भी शिक्षा देते थे, इन सारी चीज़ों से अवगत कराते थे कि ये आत्मसम्मान क्या होता है, आत्मविश्वास क्या होता है, आत्मसंयम क्या होता है, आत्मव्यक्ति क्या होती है, ये सारी चीज़ें। तो इनसे क्या होता था, एक व्यक्तित्व का निखार होता। छोटे से बच्चे को आप ये सारी चीज़ें जब शुरू सिखाओगे, उनको आप भगवान की आस्था में एकदम लीन रखोगे, तो वो किसी भी धर्म जाते क्यों, ये ज़रूरी नहीं कि वो हिंदू धर्म के, मुस्लिम धर्म में भी ये सारी चीज़ें हुआ करती थी, वो उनके मौलवी लोग सिखाते थे।
वो अपने प्रभु को करते थे, हिंदू धर्म वाले अपने को करते थे। तो मतलब हर जाति बिरादरी के सभी लोग अपने उस समय में उनका भी चलता था। अभी हम तो वैदिक काल के बारे में पढ़ रहे हैं, इसलिए हम यहाँ पे हिंदू की बातें मोस्टली कर रहे हैं, इस्लाम धर्म के बारे में भी पढ़ेंगे, उनमें भी ये सारी चीज़ें लगभग देखने को मिलती थी। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। देखिए फिर यहाँ पे नेक्स्ट है नागरिकता, नागरिक तथा सामाजिक कर्तव्यों का पालन करने योग्य बनाना। ठीक है, अब यहाँ पे क्या बात कही जा रही है कि कोई नागरिक है, एक छोटा बच्चा आपके गुरुकुल में जब पढ़ने गया है तो वो एक दिन जो है वयस्क का रूप तो लेगा, वो एक दिन नागरिक के रूप में तो आएगा। तो आप जो शुरू से कैसे आप उसके अंदर जो है जो समाज के कर्तव्य है उनको पालन करना योग्य बनाना, कैसे आप उनको सिखाएंगे, तो ये सारा भी उद्देश्य वहाँ पे बच्चों को ज्ञान दिया जाता या कह सकते हैं पूरा किया जाता था। वैदिक कालीन शिक्षा का एक उद्देश्य बालकों को नागरिक तथा सामाजिक कर्तव्यों का पालन करने के योग्य भी बनाना था। इसका मतलब यहाँ पे क्या होता था कि बच्चों को हर तरीके से विकास करने के, क्योंकि इनको ज़रूरी नहीं था कि उसमें आधे से बच्चे जो है गृहस्थ को पालो मतलब अपनाते थे, बहुत सारे बच्चे जो है ब्रह्मचर्य को करते थे। ठीक है, तो उसमें से कौन जाएगा कौन नहीं जाएगा तो परिस्थिति के हिसाब से कुछ क्लियर तो था नहीं, तो हर चीज़ की वहाँ पर शिक्षा दी जाती थी क्योंकि वो वहाँ पर शिक्षित होने के लिए गए थे। इसके लिए बच्चों की भगवान जो भावना थी वो स्वार्थ रहित होकर दूसरे के लाभों को ध्यान में रखकर, मतलब खुद के ही बारे में मत सोचो, अगर आप समाज में रहे तो खुद के बारे में सारी चीज़ें सोचो तो ये गलत है। आप दूसरे के भी लाभ सोचो कि ये चीज़ ऐसी हो जाएगी तो उन्हें भी लाभ हो जाएगा, उनको कोई नुकसान, या तो अगर आप किसी को कोई लाभ नहीं दे सकते तो एटलीस्ट नुकसान तो नहीं करो। तो ऐसी भी भावना उनके मन में डाली जाती थी, उनको सीख दी जाती थी कि समाज में ऐसी परिस्थिति आ जाएगी तो क्या करना है। कभी कभी ऐसा होता है कि बहुत सारी चीज़ें किसी को नहीं समझ में आती है तो लोग अपने बड़े से एक्सपीरियंस लेते हैं, एडवाइस लेते हैं कि अच्छा ये कैसे सिचुएशन हो गई, ऐसी परिस्थिति, अब मुझे क्या करना चाहिए, नहीं समझ में आता। तो वैसे ही ये सारे लोग जो है ऐसे ऐसे सामाजिक घटनाएँ बताते थे, ऐसे ऐसे समाज के रीति रिवाज बताते थे कि कहानी के रूप में या किसी का वर्णन करते थे कि ऐसा हो जाएगा तो आपको ऐसा करना होगा, बहुत सारी चीज़ें समझाई जाती थी। तो एक यहाँ पे एक गुण ये भी है जो समाज में रहने के कैसे जो रहन सहन ढंग है वो भी सिखाया जाता था वैदिक कालीन शिक्षा के उद्देश्य में। क्लियर हो गया, चार पॉइंट हमने अच्छे से देख लिया, होपफुली आपको क्लियर हुआ होगा। चलिए आगे चलते हैं, इसमें और भी बातें कहीं कहीं देखते हैं। बालकों को इस बात का बोध कराया जाता था कि मनुष्य एक सामाजिक प्राणी, ये बताया जाता था उनको बार बार हाँ कि वही आप जो हो एक मनुष्य जो होता है वो एक समाज का प्राणी होता है और समाज में ही रहकर अपना जीवन और समाज में ही उसको रह के अपनी पूरी ज़िंदगी को, जीवन को व्यतीत करना होता है। इसलिए समाज के जितने नियम हैं उनको पालन करना होगा, उनसे अवगत होना होगा। व्यक्ति को अपने समाज तथा घर परिवार और समाज के प्रति क्या उत्तरदायित्व होते हैं आदि बातों का ज्ञान आपको क्या, अगर आप समाज में रह रहे, आप गृहस्थ को अपना रहे तो कैसे रहना है, कैसे बोलचाल करनी, कैसे मित्र व्यवहार करना, कैसे दोस्तों के साथ बना के संबंध रखना है, इससे क्या लाभ होगा, क्या हानि होगी, ये सारी चीज़ें जो है एक रिस्पॉन्सिबिलिटी के तौर पर समझाई जाती थी, बताई जाती थी। गुरुकुल की शिक्षा समाप्त करके जब शिष्य अपने गुरुदेव से अलग होने लगा तो गुरु उसे अंत्य जो उसको अतिथि सत्कार और दीन दुखियों की सहायता के लिए जब मतलब जब लास्ट में जाना लगता था तो हर चीज़ों को गुरु उनसे बताते थे कि आपको कैसे सत्कार करना है, दीन दुखियों की कैसे सहायता करनी है, कैसे लोगों की मदद करनी, सब कुछ वो गुरु उसको सिखाया करते थे, सिखा के ही भेजते थे। ठीक है, चलिए क्लियर हो गया यहाँ तक। अब आगे देखते हैं, एक नया टॉपिक है, काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा अगर आप ध्यान से सुनेंगे, क्योंकि हम तो लोग उस काल में थे नहीं, तो क्या था उस काल के बारे में हमें पढ़ने का मौका मिल रहा है, तो हम इसको बहुत अच्छे तरीके से पढ़ेंगे, ठीक है। अगर ये नोट्स अच्छी लग रही होगी, आपको समझ में आ रहा होगा, आपको का जो सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग ही क्लास चल रही है, हर चीज़ें आपसे रिलेटेड हैं सिलेबस से, आप अच्छे से समझते हुए चलें, ठीक है। ये सारी चीज़ें आपके सुपर टेट में बहुत ज़्यादा पूछी जाएगी, टेट में तो कम आती है, एक दो प्रश्न अगर कभी देखने को मिला तो मैं, लेकिन सुपर टेट में भर भर के है। तो इस बात को अभी से ध्यान रखिएगा कि सुपर टेट का कंटेंट हम अभी ही पढ़ रहे हैं, हमें उस समय रिवाइज करना होगा, इसीलिए अच्छे से फोकस करते हुए चीज़ों को समझते हुए चलिए। चलिए, वैदिक युग में शिक्षा की व्यवस्था कैसी थी, जो शिक्षा का सिस्टम चलता था वो कैसा था ये समझेंगे। तो पहला यहाँ पे प्राथमिक शिक्षा, प्राइमरी की शिक्षा, ठीक है। वैदिक युग में प्राथमिक शिक्षा की शुरुआत परिवार से होती थी, ठीक है। उस समय क्या था कि जो प्राइमरी की शुरुआत होती थी वो अपनी फैमिली से ही हुआ करती थी। शिक्षा का आरंभ पाँच वर्ष की आयु में विद्या आरंभ संस्कार से होता था। ये संस्कार का नाम याद रखिएगा, इसकी जो आयु काल है ये पाँच वर्ष की आयु काल है, ये याद रखिए, यहीं पे इंपॉर्टेंट लिख लीजिएगा, ये इंपॉर्टेंट। विद्या आरंभ संस्कार कब होता था, किस शिक्षा के लिए होता था, उसकी आयु क्या थी, किस युग में होता था, प्रश्न आ जाएगा, कोई भी गलती नहीं करेगा। विद्या आरंभ संस्कार, एक बार संस्कार से यहाँ पे याद आई है कि वैदिक युग में हम एक दो संस्कार को यहाँ पे अच्छे से पढ़ेंगे, इतना डिटेल में जानेंगे इस संस्कार के बारे में, क्योंकि उससे प्रश्न बहुत आता है कि लिख के आएगा कि आप विद्यारंभ संस्कार से क्या मतलब है, आप उपनयन संस्कार से क्या सकते हैं, आप समापवर्तन संस्कार से क्या समझते हैं, क्या अभिप्राय है, टिप्पणी करिए, अपने शब्दों में लिखिए, दो बात लिखिए, दो टूक लिखिए, ऐसे प्रश्न आपको बन जाएंगे। इस बात को ध्यान से रखिएगा, ठीक है। जो चीज़ें पढ़ा रही हूँ, बता रही हूँ, कंटेंट आपसे अच्छे हैं, ध्यान से पढ़ते हुए चलिए। देखिए, विद्या आरंभ संस्कार द्वारा बालक बालिका में उन मूल संस्कारों की स्थापना का प्रयास किया जाता था। विद्या आरंभ संस्कार एक संस्कार होता है जो पाँच साल की उम्र के बाद किया जाता था, इसमें बालक हो या बालिका हो, बहुत सारे संस्कारों को बच्चों को स्थापना का प्रयास मतलब सिखाया जाता था, बताया जाता था, जिनके आधार पर उनकी शिक्षा मात्र ज्ञान न रहकर जीवन निर्माण करने में हितकारी विद्या के रूप से विकसित हो। जिनका मतलब क्या था कि अगर आप उस चीज़ से अवगत है या वो जानते हैं तो उससे क्या होगा कि वो सिर्फ उनके विद्या का ही कोई मतलब सिर्फ वो ज्ञान मात्र की ही जानकारी के लिए नहीं होगा कि उनको सिर्फ ज्ञान हुआ, ऐसा कुछ नहीं होगा। वो बहुत सारी चीज़ों को सीखेंगे, समझेंगे, उनसे रिलेट कर पाएंगे, उनसे संबंध को जोड़ पाएंगे और उनके लिए वो बहुत सारी फील्डों के लिए क्या होगा, वो हितकारी हो जाएगा, ठीक है। तो ये बात यहाँ पर कही गई है। फिर है यह संस्कार परिवार के कुल पुरोहित किया करता है। विद्यारंभ संस्कार वैदिक काल में होता था, पाँच साल की आयु में होता था और जो हर एक परिवार के कुल पुरोहित होते हैं, जैसे आजकल हमारे घर पे हम लोगों के यहाँ हम लोग के कुल गुरु होते हैं, हमारे यहाँ भी हैं, तो हम लोगों के यहाँ एक कुल गुरु होते हैं, तो वैसे ही कुल पुरोहित होते थे, मेरे यहाँ खुद भी हैं, तो ऐसे हर लग सभी के घर में होते हैं, एक कुल गुरु होते हैं, तो वैसे ये कुल पुरोहित होता था और ये संस्कार उनके हाथों से करवाया जाता था, ठीक है। बच्चे को नहला धुला कर नए वस्त्र पहना कर पुरोहित के सामने प्रस्तुत करते, मतलब बैठा देते हैं, उनके सामने ले जाते। छोटे बच्चे को जो एक अबोध बालक रहता था पाँच साल का, छः साल का, उसको जो है पाँच साल को नए नए कपड़े पहनाकर उनके सामने ले जाकर नहला धुला कर बैठा देते थे, ठीक है। फिर कुल पुरोहित क्या करते थे, वेदों का उच्चारण करते जो मंत्र थे उनके साथ उनका जो है उच्चारण करते थे, जोर जोर से बोला करते थे। और जो साम फिर उनके सामने उनको जो है थाल में चावल वगैरह दी जाती थी और छोटे छोटे कणों से वो अक्षर का निर्माण कर तो बच्चे को जो है फिर वो छोटा चावल के कणों से आ लिखना, का लिखना, ये सारे अक्षरों का निर्माण करवाना एक वो उस दिन उनको सिखा देते। पहली बार वो उस चीज़ का क्या कहते थे, प्रारंभ करते थे, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें विद्यारंभ संस्कार में हुआ करती थी। तो फुल डिटेल में मैंने आपको बताया कि विद्यारंभ संस्कार क्या होता है। अगर आपसे पूछने को आएगा तो आपको विद्यारंभ संस्कार, मुझे उम्मीद है कि आप अच्छे तरीके से समझा लेंगे और बता ले जाएंगे, ठीक है। चलिए फिर देखिए, एक शिक्षा व्यवस्था या एक स्तर जो था वो प्राथमिक था, वो मैंने आपको क्लियर तरीके से बता दिया। दूसरा यहाँ पे जो है वो उच्च शिक्षा, हायर एजुकेशन, इनके बारे में क्या समझते हैं। वैदिक काल में उच्च शिक्षा की शुरुआत में उपनयन संस्कार का समारोह हुआ था, ठीक है। जो उच्च उपनयन संस्कार के बारे में यहाँ पे बात हुआ करती थी कि कैसे कैसे चीज़ें, तो वो मैंने आपको फुल डिटेल में बताई है। अब यहाँ पे कुछ चीज़ें से रिलेटेड हैं तो हमको जानना होगा। उच्च शिक्षा की शुरुआत उपनयन संस्कार से भी की जाती थी, जिसके लिए बा, बालक जो है वो उच्च शिक्षा में प्रवेश करता था, आगे की क्लासेस में जाता था। वो बालक की उच्च शिक्षा गुरुकुल में ही होती थी। प्राथमिक की जो शिक्षा है वो परिवार में होती थी और उच्च शिक्षा जो थी वो गुरुकुल में हुआ करती थी। उच्च शिक्षा संपन्न होने तक बालक गुरुकुल में ही रहता था। जब तक उच्च शिक्षा उसकी खत्म नहीं हो जाता तक बच्चा जो है गुरुकुल में ही रहा करता था, ठीक है। आठ से लेकर बारह वर्ष तक की आयु के बच्चों को गुरुकुल में प्रवेश दिया जाता। आठ से बारह साल के जो बच्चे थे उनको दोनों सालों, दोनों गैपों का, दोनों प्राथमिक और उच्च का, दोनों का जो ईयर है ये आयु गैप, उनका पाँच साल था, इनका आठ से बारह है, कौन कहाँ रहता था, इस बात को आपको ध्यान में रखना होगा क्योंकि एज इसमें बहुत मैटर करती है, ठीक है। एज से प्रश्न बहुत ज़्यादा बन जाता है। चलिए आगे चलते हैं, देखते हैं। तो मैंने आपको दोनों स्तर की शिक्षा के बारे में चीज़ें बता दी। अब चलते हैं, देखते हैं एक नया संस्कार यहाँ पे है, वो है उपनयन संस्कार। आइए जानते हैं कि उपनयन संस्कार क्या होता है, क्योंकि प्रश्न बनता है, आपसे प्रश्न बन जाएगा। यहाँ पे आप लिख लीजिएगा, ये इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, हंड्रेड परसेंट प्रश्न बन जाएगा कि उपनयन संस्कार से आप क्या समझते हैं या उपनयन संस्कार क्या होता है, ठीक है। आप यहाँ पे आप देखते हैं जैसे कोई भी शब्द अगर वैदिक काल से आ रहा है तो बहुत सारे इसमें क्या होता है कि बहुत सारे ऐसे प्रश्न बनते हैं कि अर्थ आपको बताना रहता है, अर्थ बहुत पूछता है। तो इन सब चीज़ों का आपको यहाँ पे ध्यान रखना होगा कि इन सब चीज़ों का अर्थ क्या है, इनसे रिलेटेड बातें क्या हैं। देखिए हम यहाँ पे पढ़ रहे हैं उपनयन संस्कार, ठीक है। क्या पढ़ रहे हैं हम यहाँ पे पढ़ रहे हैं उपनयन संस्कार। तो पहला पॉइंट यहाँ पे है उपनयन का अर्थ होता है समीप या पास ले जाना। उपनयन का अर्थ क्या होता है समीप। ये आपको ऑब्जेक्टिव में प्रश्न बन जाएगा कि उपनयन का अर्थ क्या होता है, तो आपको बताना होगा समीप या पास ले जाना, ठीक है। गुरुकुल में प्रवेश के समय यज्ञोपवीत संस्कार होता था। जब आप गुरुकुल में प्रवेश करते थे तो वहाँ पे एक यज्ञोपवीत संस्कार होता। आपको मैंने जो है आपको मैंने दो संस्कार के बारे में, ये दूसरा संस्कार उपनयन संस्कार में आपको बता रही। विद्यारंभ संस्कार जो ऊपर हुआ था वो तो एक स्टार्टिंग है, लेकिन आप जब गुरुकुल में जैसा होता ना कि एडमिशन लिया जाता है, आप स्कूल में जाना और वहाँ पर एडमिशन लेना दोनों फर्क है। तो आप जब ये गुरुकुल में आप जाते तो वहाँ पे यज्ञोपवीत से एक संस्कार हुआ करता था, यहीं से औपचारिक शिक्षा की शुरुआत होती थी, ठीक है। उच्च शिक्षा होती वो यहीं से आपकी शुरुआत हो जाया करती थी।
उपनयन संस्कार में ब्राह्मण बालक को तीन वर्ष के लिए, क्षत्रिय वर्ष बालक जो क्षत्रिय बालक थे उनके ग्यारह वर्ष और वैश्य के जो बच्चे थे उनको बारह वर्ष की न्यूनतम आयु प्राप्त करना आवश्यक था। मतलब अगर आप उपनयन संस्कार के लिए ब्राह्मण ब्राह्मण के उपनयन संस्कार का मतलब है कि अब आप उच्च शिक्षा के लिए, उच्च शिक्षा के लिए गुरुकुल में जाओगे, एक सीधी सी बात है। वहाँ पे आपका यज्ञोपवीत संस्कार होगा, आपको शिक्षा दी जाएगी, औपचारिक शिक्षा के लिए शुरुआत हो जाएगी। लेकिन जो ब्राह्मण बच्चे थे, जो ब्राह्मण के जाति के बच्चे थे, वो उनकी एज तीन साल या पाँच साल यहाँ पे अलग अलग वेरिएशन किताबों में देखने को मिलेगा। मोस्टली तीन से पाँच वो घर में पढ़ते हैं, उसके बाद पाँच से वो चले जाते हैं। फिर उसके बाद कहीं कहीं आठ साल भी आपको देखने मिलेगा, लेकिन आठ जो था वो हाईएस्ट शिक्षा के लिए था। तो ठाकुर के प्रजाति जो क्षत्रिय बालक थे उनकी साल जो उनकी एज थी वो ग्यारह थी, वैश्य की बारह वर्ष होनी थी। एज मैटर करती थी कि इतने वर्ष के वो होने चाहिए। शूद्र के बालक हेतु उपनयन संस्कार का प्रावधान है। जो शूद्र के बच्चे थे उनके लिए उपनयन संस्कार की कोई व्यवस्था देखने को नहीं मिली थी, ठीक है। फिर है उपनयन संस्कार के समय ब्राह्मण बालक को गायत्री मंत्र, जो ब्राह्मण वंश के बालक जाति के बालक थे उनको गायत्री मंत्र का उच्चारण दिया जाता था या वो उसका उच्चारण करते थे। क्षत्रिय बालक जो था वो त्रिपुट मंत्र का करते थे, क्षत्रिय के बालक त्रिपुट मंत्र का, और वैश्य के जो बालक थे वो जगती मंत्र का उच्चारण का। ये इंपॉर्टेंट है, सुपर टेट में बहुत ज़्यादा पूछा जाता है और अभी भी बहुत इंपॉर्टेंट है, आपसे प्रश्न बन जाएगा। खासकर ये ब्राह्मण वाला जो है गायत्री मंत्र का पूछा जाता है, इसलिए कोई भी गलती नहीं करेगा, यहीं पर मार्क कर लीजिएगा। सीधी बात बता रही हूँ, एकदम एग्जाम से बता रही हूँ कि कैसे आपको प्रश्न बनता है, ठीक है। फिर देखिए गुरुकुल में रहने वाले बालक को अंतावासी या कुलवासी, गुरुकुल में रहने वाले बच्चे थे, जैसे आप हॉस्टल में बच्चे रहते हैं ना तो उनको हॉस्टल कहा जाता है इंग्लिश में, वैसे उनको अंतेवासी या कुलवासी के नाम से जाना जाता था। ये नाम याद रखिएगा किस नाम से उनको जानते थे, ये प्रश्न आपको ऑब्जेक्टिव में मिलने को आ सकता है, ठीक है। अब चलते हैं एक नया टॉपिक देखते हैं। हम चीज़ें अच्छे से करेंगे, समझते हुए करेंगे, कोई भी गलती कोई भी बच्चा नहीं करेगा। हर एक चीज़ क्लियर बता रही हूँ, सही टॉपिक से बता रही हूँ, सही लाइन में बता रही हूँ और सही नोट्स भी प्रोवाइड करवा रही हूँ। तो उम्मीद है कि आपको ये समझ में आ रहा होगा। अगर समझ में आएगा तो एक लाइक, एक शेयर, एक सब्सक्राइब सभी लोग करते हुए जाएंगे, ठीक है। थोड़ा क्लासेस को शेयर करिए, अपने दोस्तों में करिए, अपने कॉलेज में करिए। चलिए देखिए क्या है वैदिक कालीन शिक्षा और छात्र, ठीक है। वैदिक कालीन में छात्र एक अनुशासित जीवन निर्वाह कर, वैदिक काल के जो बच्चे थे वो एक अनुशासित जीवन, डिसिप्लिन में रहने का पूरा एक दायरे में रहते थे, ठीक है। एक वेद का अध्ययन करने वाले छात्र को स्नातक कहते थे। स्नातक किसे कहते हैं? एक वेद का जो बच्चा एक वेद का ही अध्ययन करता था, चार वेद होते हैं आप जानते हैं, ठीक है। तो जिसको एक वेद का सिर्फ ज्ञान था या एक वेद का ही ज्ञाता था उसको हम स्नातक कहते थे। याद रखिएगा, बहुत बार प्रश्न बनेगा, कोई भी बच्चा गलती नहीं करेगा, वेरी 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 इंपॉर्टेंट है। दूसरा, जो बच्चा दो वेद का ज्ञान रखता था उसको हम वसु कहते थे। क्या कहते थे? स्नातक, वसु, रुद्र आदि, चार नाम है, ऐसे ही याद कर लीजिए, क्रम से याद रहेगा, क्रम इसमें इंपॉर्टेंट है, ठीक है। स्नातक, वसु, रुद्र, आदित्य। तो दो मैंने आपको यहाँ पर बताया कि एक वेद का जो अध्ययन करा उसको हम स्नातक कहते थे, और जो बच्चा दो वेद का अध्ययन रखता था उसको हम वसु कहते थे, ठीक है। देखिए मैं टाइम नहीं वेस्ट करती हूँ ना आपका ना अपना, इसीलिए फटाफट चीज़ों को करवाती हूँ और सही तरीके से बताती हूँ, बहुत तेज़ भी नहीं पढ़ा रही हूँ, ठीक है। बच्चों का कमेंट रहता है इसलिए मैं आराम से चल रही हूँ। देखिए तो दो बात मैंने बता दी। तीसरा है जो तीन वेद का अध्ययन रखता था, जिसको तीन वेद का ज्ञान था, बोध था, तो तीन वेद के बारे में ज्ञाता था, उसको हम रुद्र कहते थे। क्या कहते थे? रुद्र। चार वेद का अध्ययन रखने वाले को आदित्य। तो क्या हो गया? स्नातक, वसु, रुद्र और आदित्य। तो ये चार बातें, चारों बातें सौ परसेंट इतनी इंपॉर्टेंट है कि प्रश्न बन जाएगा, और ऑब्जेक्टिव का प्रश्न बन जाएगा, इसलिए गलती कोई भी सिंगल नहीं करेगा, ठीक है। चलिए देखते हैं क्या है। वैदिक काल में ब्राह्मण शरीर के ऊपरी भाग में काले हिरण की खाल पहने, जो ब्राह्मण के लोग थे, जो ब्राह्मण वर्ग के बच्चे थे, वो काले हिरण की खाल को पहनते थे अपने ऊपर कवर। तब तो उतने कोई कपड़े उपड़े की खास व्यवस्था तो फिलहाल थी नहीं, लेकिन लंगोट और लुंगी और गम, जो ये गमछा वगैरह आता है, अंगोछा वगैरह कहते हैं, वो सब था वहाँ पे, तब उतनी व्यवस्था थी। तो वैदिक काल में जो था ब्राह्मण के जो शरीर, जो ब्राह्मण लोग थे वो जनेऊ धारण करते थे और वो मतलब जो है काले हिरण की खाल पहनते थे। क्षत्रिय जो लोग थे, ठाकुर प्रजा जो धर्म के जो लोग थे, मतलब जाति के जो लोग थे, वो धब्बे का एक हिरण होता जो धब्बेदार होता था उसकी खाल पहनते थे, ठीक है। और वैश्य के जो जाति के वो बकरे की खाल पहनते थे। ये सुपर टेट के लिए इंपॉर्टेंट है, बहुत सारे पेपर में आएगा, ध्यान रखिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। नोट्स जो प्रोवाइड कर रही हूँ सुपर टेट आप जब पढ़ेंगे देखेंगे कि आप इन्हें चीज़ें मेरे साथ में कभी पढ़ी होगी, ठीक है, जो भी बच्चे मेरे से पढ़ाई कर रहे हैं, ठीक है। वैश्य जो थे वो बकरे की खाल का उपयोग करते थे अपने स्तन को ढकने के लिए। फिर देखिए शरीर के निचले भाग के लिए ब्राह्मण सन के बने पटसन, सन एक जैसे होता था छाल टाइप का वैसे था, और कि उनके पटसन पहने करते थे, ठीक है, कपड़े टाइप का जैसे देखने को लगता था नीचे का पूरा कवर करने के लिए। और क्षेत्रीय जो क्षत्रिय थे वो रेशम के बने हुए पहनते थे, और जो वैश्य थे वो ऊन से बने परिधान को पहना करते थे, ठीक है। तो ये बात यहाँ पर है, ध्यान रखिए। ये ऊपर का था जो हिरन के कपड़े खाल वाल थी, ये ऊपर के हिस्से को कवर करने के लिए, और शेष जो है नीचे के लिए। तो दोनों मैंने आपको अच्छे तरीके से क्लियर बता दिया। अब देखिए ब्राह्मण सूत से बने यज्ञोपवीत जनेऊ पहनते थे। ब्राह्मण जो लोग हैं वो सूत का बना हुआ जनेऊ पहनते थे, आज भी पहनते हैं, सभी लोग पहनते हैं, खासकर हिंदू धर्म के लोग पहनते हैं। क्षत्रिय सन से बने जो है पहनते थे, क्षत्रिय लोग सन से बने हुए सूत जनेऊ पहनते थे, और जो है वैश्य ऊन से बने हुए पहनते थे। ये तीन लड़ी हुई वाले यज्ञोपवीत का प्रयोग, तीन उसमें तीन अब तो छः सात और पंद्रह आठ रहती, पता नहीं कितनी रहती, लेकिन वो एक धागे से लगती है, आपने देखा होगा, ठीक है, आपके पेरेंट्स भी पहनते होंगे। देखिए मेरे पेरेंट्स पहनते हैं इसलिए मुझे पता है। फिर यहाँ पे है वैदिक काल में छात्रों की दिनचर्या कठोर और नियमों से बनी होती थी। वैदिक काल में जब बच्चे पढ़ते थे उनकी जो दिनचर्या रहती थी, डेली उनका करिकुलम, एक तो वो सारा दिन वहीं रहते थे, तो बहुत ही ज़्यादा कठोर था, उनको बहुत मस्ती का कोई माहौल नहीं मिलता था, वो एकदम नियम का पालन करते थे। ब्रह्म मुहूर्त में सोकर जगना नित्य क्रिया से निवृत्त होना था। ब्रह्म मुहूर्त जो आपका वही तीन बजे के बाद सुबह तीन बजे से लेके समय होता है, वही ब्रह्म मुहूर्त कहलाता है। तो उस समय वो उठ के अपना सारा काम किया करते थे। ये तो वो उस समय बच्चे मतलब इतने टाइम पर पंचुअल थे, उठ जाते थे, ये सारी चीज़ें देखने को मिलती थी, ठीक है। वैदिक विद्या अध्ययन करना, ठीक है। अब यहाँ पे फिर जो है वो होम अग्नि के लिए लकड़ी को इकट्ठा करना, होम वगैरह बहुत हुआ करते, उनके जो पुरोहित थे, ऋषि मुनि थे, वो होम करते थे। गुरुकुल में गाय को अन्य पशु को जंगल में ले जाना, उनको घास के लिए, फिर भिक्षादान करना, भिक्षादान करना, ये सारी चीज़ें वो काम किया करते थे। पहले उठ के अगर वो सुबह उठ रहे हैं तो यही सारा वहाँ पे काम था, ठीक है। वैदिक काल में शिक्षा प्रणाली जो थी व्यक्तिगत विभिन्नता के सिद्धांत पर थी, अलग अलग जिसको जो पढ़ना था, बहुत सारी चीज़ें अलग अलग से आज व्यवस्था है कि कोई कॉमर्स लेता है, कोई कुछ लेता है, कोई मैथ लेता है, कोई साइंस लेता है, तो वैसे उस समय भी थोड़ी सी व्यवस्था थी। शिक्षण देने के लिए वैदिक काल में प्रश्नोत्तर विधि का प्रयोग करते थे, ठीक है। कथा, व्याख्यान, वाद विवाद, बहुत सारी विधियों का प्रयोग करते थे, ठीक है। मतलब क्योंकि कोई लिखने का तो व्यवस्था थी नहीं उस समय कि लिखाई होती थी, तो मुंह से ही सब कुछ होता था, मौखिक होता था। तो प्रश्नोत्तर पूछना, ठीक है, कथा को सुनाना, व्याख्यान देना, वाद विवाद, ऐसे ही विधियों का प्रयोग होता था, ठीक है। आगे चलते हैं। तप में बालक स्वयं चिंतन, जैसे कोई चीज़ बच्चा को उसमें वो तप वगैरह तपस्या बहुत होती थी ना उस समय, तो बालक स्वयं जो है चिंतन करता था किसी चीज़ को लेकर, कोई विषय है उसके बारे में मनन करना, अनुभूति करके ज्ञान प्राप्त करना, खुद से सोचना, विचार करना, ये सारी चीज़ें। श्रुति में बालक दूसरे को सुनकर, श्रुति का मतलब सुनना है, बस जो पुरोहित रहते थे, जो बड़े रहते थे, उनको सुनना, उनसे सुनकर ज्ञान प्राप्त करना। वैदिक काल में कोई निर्धारित परीक्षा प्रणाली नहीं थी, ठीक है, कोई पैटर्न नहीं फिक्स था कि अब ये होगा फिर छः महीने बाद ये, ऐसा कुछ तो समथिंग देखने को नहीं था। वैदिक काल में गुरु और शिष्य में जो संबंध था वो बहुत ही ज़्यादा मधुर था, बहुत ज़्यादा ही प्रिय था दोनों के लिए, दोनों के आपसी संबंध में। यहाँ पर है कि वैदिक काल में नारी शिक्षा को महत्व दिया गया था और दूसरा है कि वेद में स्त्री जाति को पुरुष का पूरक माना जाता था। आज कहा जाता है ना कि कि पूरा होना, एक आदमी का पूरा होना, एक औरत का पूरा होना, ये बातें तो यहाँ पे मतलब ये बात वेद में भी लिखी थी कि उनके बिना उनका नहीं होगा, उनके बिना उनका नहीं होगा, ये सारी चीज़ें। यहाँ पे ध्यान क्या रखना है कि नारी शिक्षा की जो बात है कि इनको महत्व था, इनकी इंपॉर्टेंस थी, एक लेवल था कि हाँ इनको भी ध्यान में रखा जाता था, ठीक है। आज की ये क्लास हम यहीं तक करते हैं। मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आया होगा। मैंने आज काफ़ी अच्छे टॉपिक्स को आपको समझाया, बताया, पूरी क्लास अच्छे से की, नोट्स अच्छे से मैंने बनाए हैं, आपको शेयर किए हैं। अगर ये क्लास अच्छी लगी है, समझ में आया है, इंटरेस्टिंग है, आपके पॉइंट ऑफ व्यू से क्लियर है, आपको हेल्पफुल किसी भी तरीके से हुआ है, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए, दोस्तों में शेयर करिए, ज़्यादा से ज़्यादा एक कमेंट मेरे लिए ज़रूर करते हुए जाइएगा। नेक्स्ट क्लास में हम आठ बजे फिर मिलेंगे, सभी लोग ज्वाइन करिएगा। तब तक के लिए take care, thanks for watching.